हेलो स्टूडेंट्स इस वीडियो लेक्चर में हम आज बात करने वाले हैं हमारी प्रेडिक्टेबल की हिस्ट्री की हम बात करेंगे कि कैसे हमारी प्रेडिक्टेबल मूदल प्रेडिक्टेबल वनी वो कौन-कौन सी पस्टनेलटी थी जिन्होंने दिन रात एक करके हमारी प उनकी अगर मैं बात करूँ, मैं बात करूँ, एलिमेंट्स को अरेंज करने की, तो अगर मैं इंडिया की जो historical stories है, उनकी बात करूँ, वेदाज की बात करूँ, तो उनमें कहा गया कि ये पूरा ब्रह्माड, पूरा यूनिवर्स, पांच तातू से मिलकर बना है, फाइफ एल and इथर, इथर का मतलब था, हमारे जो वेदाज हैं उनमें, इथर का मतलब था आकाश, ऐसा माना जाता था कि ये आकाश है, जो इन सारी चीजों को समेटे हुए है, इसको इथर कहा गया, यह भी माना जाता था कि सन से जो एनरजी आती है आकाश जैनि एथर उसका माध्यम है मतलब आकाश वो माध्यम है जिसमें एनरजी एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर होती है हाला कि electromagnetic waves की invention के बाद ये पाया गया कि energy को एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए मतलब मैं electromagnetic waves की बात कर रहा हूँ इन waves को एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए किसी medium की जरूरत नहीं होती इसका मतलब कही ना कही हम ये गलत मानते थे कि energy को एक जगे से दूसरी जगे जाने के लिए किसी medium की जरूरत होती है ether की जरूरत होती है उसी time अगर ग्रीक और जो ग्रीक और यूनानी लोग थे लैटिन लोग थे उनकी बात करें तो वो ऐसा मानते थे कि पूरे ब्रह्मान चार चीजों से मिलकर बना है उनकी theories में आकाज शामिल नहीं था ether नाम की कोई चीज नहीं थी उनके according हर substance हर सबस्टांस हर चीज यहाँ चार चीजों से मिलकर बनी है पिर्थ्वी यानि अर्थ fire मतलब अगनी, gel मतलब water whyu मतलब air इन चार चीजों से मिलकर हर चीज बनी है अगली जो हमारे दिमाग में यानि जब ये चार चीजे हमारे दिमाग में थी तो जो अगला सवाल था इसका ये मतलब अगला सवाल जो हमारे दिमाग में आया वो ये था क्या इन चार चीजों को एक से दूसरी फोम में बदला जा सकता है क्या हम वायू और एयर को मिलाकर जल बना सकते हैं या जल और वायू को मिलाकर फायर जनरेट की जा सकते हैं यह सारे सवाल हमारे दिमाग में थे तो उसके बाद जनम हुआ अलकेमिस्ट का अलकेमिस्ट उन टाइम में उन लोगों को कहा जाता था जो दो चीजों को मिला कर नई चीज बनाते थे मतलब जो अलग अलग चीजों की रियक्शन करवाते थे उन्हें उस टाइम अलकेमिस्ट कहा जाता था अलकेमिस्ट का मतलब होता था उस टाइम जादू कर मतलब जो chemicals के साथ जादू करते हैं जो हम lab में बहुत आम तरीके से आज कर देते हैं उस time में ये reactions बड़ी बाते हुआ करती थी इस तरीके से alchemist का जनम हुआ उसी time में Germany में एक alchemist हुए ऐसे ही चीजों को मिला कर नई चीज बनाने वाले एक scientist हुए unfortunately जिसका नाम मुझे नहीं पता याद नहीं है उन्होंने सबसे पहले सबसे पहले एक element को synthesize किया एक tattoo को बाहर निकाला मतलब इन चार चीजों के अलावा एक नहीं चीज भी होती है मतलब नहीं चीज भी होती है मतलब elements अलग-अलग होते हैं ये पांच tattoo तो हैं पर ये कुन से पांच? fire, germ, ये सब ये चार tattoo तो हैं इन चार tattoo के अंदर भी कुछ और elements present है जिनको अलग किया जा सकता है अई होपा मेरी बात समझ रहे हैं तो ये जो काम सबसे पहले किया ये एक German के chemist ने किया उस time में लोगों को लगा कि जो urine है वो golden color का इसलिए क्योंकि उसमें gold है तो उन्होंने उस German alchemist ने कहते हैं 60 buckets urine इखटा किया और उसमें से gold निकालने की कोशिश की वो gold तो नहीं निकाल पाया बट वहां से इनसान ने उसी alchemist ने सबसे पहले सबसे पहला element isolate किया और इस element का नाम था phosphorus जो इनसान ने isolate किया वो पहला element phosphorus था जो human urine से अलग किया गया था ओके I hope आप मेरी बात समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाहरा हूँ इस तरीके से elements को इन चार कत्व के अलावा की form में भी देखा जाने लगा ये कहा जाने लगा कि ये पूरी दुनिया इन चार elements से तो मिलकर बनी है बट इनके अंदर भी कोई दूसरा element है तीसरा element है चोथा element है राइट ओके जन को बनने के लिए शायद उससे भी छोटे किसी element की जरूरत है तो इस तरीके से हमने elements को isolate करना स्टार्ट किया elements को पढ़ना स्टार्ट किया वाईउ के अंदर क्या है ये जानने की हमने कोशिस स्टार्ट की और इस तरीके से हमारे पास बहुत सारे elements आने लगे elements को arrange करने का काम जो हमारी predictable है मैं कह सकता हूँ इसके इसके ओरिजन की कहानी अठारा सो सत्रा में स्टार्ट में 1817 में यानि अब से लगबग 200 साल पहले 200 साल से भी जादा होगे 2017 में होगे होगे 207 हो दोसो तीन साल होगे अब तो अगर मैं 2020 की बात करूं तो तो दोसो तीन साल पहले 203 years before एक साइंटिस्ट हुए योहान वोल्फकेंग डोबिनियर इसको जोहान नहीं पढ़ना जो पढ़ना है योहान वोल्फकेंग डोबिनियर इन्होंने elements को arrange करने का काम स्टार्ट किया इन्होंने elements को कैसे arrange किया देखे समझे इन्होंने क्या किया एक light element लिया light element से मेरा मतलब जिसका atomic mass कम था, जो हलका था, हलके से मेरा मतलब जिसका atomic mass कम है, और एक heavy element लिया, जिसका atomic mass जादा था, और एक light element एक heavy element और इनके atomic mass का average लिया, और ये देखा, जो ये average आया है, इस atomic mass का कौन सा element है, और उस element को इन दोनों के बीच में रख दिया, मैं यहीं लिख रहा हूं, यहीं का मतलब average element, जिसका atomic mass इन दोनों के average था, जैसे lithium, lithium का atomic mass 7, और एक इनोंने उठाया potential, जिसका atomic mass था 39, 39 plus 7, 39 plus 7 by 2 is equal to 23, इनोंने ऐसा element search किया, जिसका atomic mass 23 था, और उस element को इन दोनों के बीच में रख दिया, और वो element था sodium, जिसका atomic mass 23 था, और इनोंने यह कहा कि इन तीनों element की property एक जैसी होगी, तो dovinier ने तीन-तीन elements का गुच्छा बनाया, grouping की, एक group में तीन element, फिर अगले group में तीन element, फिर अगले group में तीन element, ऐसे elements को रखा, जा तक हो यह 200 साल पहले की कहानी है, अगली जो triad, तो हम इसे triad कहेंगे कि तीन element है, अगला triad जो इनोंने बनाया, वो बनाया, अगला तो मुझे नहीं पता, बट जो, एक ओर triad, बतब ऐसे काफी triad बनाये थे, एक ओर triad जो बनाया उसमें था, iron, nickel, और बीच में रखा, कुबाय, एक triad यही था, जो डूबिनियर ने दिया था, iod, chlorine और इनका average dromine, ओके ठीके बचो, यह जो triad आप देख रहे हो, यह तीन elements का जो grouping आप देख रहे हो, यह modern predictable में भी देखने को मिलती है, आज की predictable अगर आप देखेंगे, तो उनमें भी lithium, sodium, potassium एक साथ है, iron, copper, nickel, निकल एक स जात है, जैनि आज की predictable में भी यह trend हमें देखने को मिलता है, यह अलग बात है कि modern predictable इस तरह की table से कहीं आगे है, उस सिर्फ इन तीन elements का grouping नहीं करती, बलकि बहुत सारे elements को एक साथ दिखा देती है, जो कि डूबिनियर नहीं कर पाया, वो सिर्फ एक group में तीन ही elements को रख प साथ इनसान ने सिर्फ elements नहीं, बलकि बड़ी-बड़ी और भी invention की, जो जिससे की elements को isolate करना, atomic mass जाना, उसके लिए और ज़्यादा accurate होता गया, तो अब्यसी बात है कि आज की predictable इससे तो आगे होगी, बट दोसको तीन साल पहले अगर आप जाओ, तो ये काम भी छोटा नही लग था, तो इस तरीके से दोवीनियर ने elements को सबसे पहले arrange करने की कोशिश की, और इस arrangement के तरीके को हम love triads के नाम से जानते हैं, इसके बाद 1865 में, 1865 में new lands, octaves rule आ रहा, वो देखते हैं new lands, octaves rule क्या था, यस बचो, इसके बाद, यानि 1817 के बाद, एक और महान, साइंटिस्ट हमारे सामने आये, जिन्होंने elements को arrange करने का काम किया, उनका नाम था, जोन अलेक्जेंडर new land, जोन अलेक्जेंडर new land, नाम था इनका, इन्होंने जो rule दिया, जो ला दिया, elements को arrange करने का, हमने उस ला को नाम दिया, new land's law of octaves, octaves का मतलब, यहाँ, oct का मतलब art होता है, तो art कुछ ना कुछ है यहाँ, I think आपने यह पहले भी discuss किया होगा, 10th या 9th में, बट दुबारा देखे, new land's ने, sorry, new land ने क्या किया, जो हलके elements थे, उनको arrange करना start किया, और उन्होंने कहा, कि हर आठवा element, पहले element, जैसा होगा, मतलब, उन्होंने सबसे पहले एक हलका element, याद रड़ना, हलके से मेरा मतलब जिसका atomic mass कम है, तो सबसे पहले उन्होंने lithium को रट लिया, lithium से heavy, beryllium था, beryllium से heavy, heavy से मेरा मतलब जिसका atomic mass ज्यादा था, वो boron था, right, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluoride, साथ elements अरेंज किया है, आठवा elements, he found, कि आठवे element की property पहले वाले जैसे थी, right, याठवे पे आने वाला था sodium, उस time noble gases invent नहीं हुई थी, right, 1865, no, yeah, 1865 की बात है, right, इसके चार साल बात फिर एक periodic table आई, जिसने बहुत बड़ा नाम कमाया पूरी दुनिया में, तो 1865 की बात है, okay, तो उस time तक noble gases के बारे में हमें ज्यादा नहीं पता था, तो noble gases का यहाँ जिक्र नहीं किया गया, okay, आठवा element, जो आया, वो sodium था, and he found, आठवा element, यहाँ न लिखकर उसने यहाँ लिखा, और यह कहा, आठवा element पहले element जैसा है, बतब sodium, lithium जैसा है, right, इनकी property match करती है, दोनों metals है, दोनों reactive metals है, okay, चरिए, अच्छी metals है, मैं कह सकता हम, okay, sodium के बाद इन्होंने यहाँ अरेंज किया, magnesium को, अगें, यह आठवा element अगर आप यहाँ से start करें तो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, आठवा element इस element जैसा था, right, इसके बाद इन्होंने aluminium पाया, aluminium के बाद silicon, nitrogen के बाद phosphorus, oxygen के बाद sulfur, यह आठवा है, sorry, यह आठवा है, अगर यहाँ से start करेंगे तो, fluorine के बाद chlorine, right, chlorine के बाद अगर यहाँ नीची रहें, तो potassium, potassium के बाद calcium, right, इस तरहीके से elements को, यहाँ उन्होंने नहीं लिखा, क्योंकि 1865 में, gallium, I think invent-wide नहीं था, not I think, I am sure, gallium उसके बाद, उसके काफी दिन बाद खो जा गया है, तो यहाँ पर उसने किसी को नहीं लिखा, पर उन्होंने अपना रूल दिया, उन्होंने एक नया ला दिया, उन्होंने कहा, इस नियम के अनुसार, हर आठवा element, पहले element जैसा होगा, अगर आप उनको atomic mass के increasing order में arrange करते हैं, यह भी कोई छोटी बात नहीं थी, बट 1865 में पहले new lands को discard कर दिया गया, मतब काफी ज़्यादा response नहीं मिला उसके periodic table को, इस arrangement को, हला कि बाद में हम देखा गया कि, जो new land कह रहा है, वो छोटी बात नहीं है, उसमें भी काफी elements की properties को समझने में हमारी help की, ज़्यादा नहीं, उस time वो अपनी periodic table में, इस arrangement में, I'm sorry, not periodic table, इस arrangement में, सिरफ 40 elements ही रख पाया, यह उसकी drawback थी, हमारे बहुत सारे element थे, बट उसकी predictable में, सिरफ 40 element ही fit बैठते थे, वो element जिनका atomic mass ज़्यादा था, ऐसे elements के लिए कोई जगे नहीं थी, new land के इस octave में, मतब heavy elements को जब रखते थे, तो हम बादे थे, हम गलत है, आठवा element, पहले element जैसा नहीं था, tungsten की बात करें, रैनियम, रोडियम, ओस्मियम, इन elements, इंडियम, इन elements की बात करें, तो octaves की predictable में, heavy elements के लिए जगे नहीं थी, दूसरी बात, कुछ टाइम के बाद, noble gases भी invent हो गई, noble gases का कहीं कोई जिक्र नहीं था, ये भी इस periodic table की कमी थी, ये भी इस arrangement की कमी थी, तो पहले पहल उसको जबा इजद नहीं दी गई बात में, लोगों ने देखा कि ऐसा नहीं है, उसकी arrangement भी बहुत बेकार नहीं है, तो 1887 में इन्हें debi medal दिया गया, इंग्लेंड की queen के द्वार, इन्हें debi medal से नवाजा गया, okay, not queen, I think, I'm not sure, बट ये जो medal है, ये वहां की rural society है, जो science के लिए काम करती है, वो ये debi medal देती है, तो इन्होंने, इनको debi medal भी दिया गया, in case, इस arrangement के लिए, okay, but problem आपको पता ह noble gases के लिए कोई जगह नहीं थी, right, दूसरी बात, ये heavy metals के लिए applicable नहीं होता था, तो बहुत सारे element इसमें भी fit नहीं हो पाई, इसमें सर्फ 40 element को ही वो arrange कर पाया, इसके बाल आता है, Lothar Mier, बचू 1869 में, एक scientist आये, Lothar Mier, Lothar Mier, he was from Germany, तो इन्होंने क्या किया, Lothar Mier, I Lothar Mier ने एक ही आगमी था, dash तब लगाते हैं, तब दो अलग-अलग scientist होते है, Lothar Mier was one, okay, तो Lothar Mier ने 1869 में, अलग-अलग elements की study की, कैसे study की, उनका boiling point देखा, उनका melting point देखा, उनकी density देखी, right, okay, density देखी, तो ये सारी चीज़े observe करके, उन्होंने एक graph draw किया, atomic volume और atomic weight के बेच, अगर आप देखें, atomic volume कैसे calculate किया आप उन्होंने, जैसे कि आप जानते हो, density is equal to mass over volume होता है, right, तो volume is equal to mass over density, मतला, उन्होंने atomic mass लिया, upon उस element की density, density निकालना को बड़ी बात नहीं है, density को बड़ी easy लिए calculate किया जा सकता है, आपको ये देखना है कि वो substance कितने gram है या कितने kilogram है, एक particular volume में, फिर जितना mass आपके पास है, जितना mass आपके पास है, और जितनी जगह में वो आ रहा है, उसको divide करोगे तो density पता लग जाएगी, तो density निकालना कोई बड़ी बात नहीं थी, atomic mass निकालना भी कोई बड़ी बात नहीं थी, okay, atomic mass अमें पता ही था, त उन्होंने volume लिया, अलग-अलग elements का, right, फिर एक graph draw किया, जिसमें उन्होंने y-axis पे atomic volume रखा, और यहाँ पे atomic weight, जिसका atomic weight इतना है, atomic volume इतना है, उसको यहाँ रख दिया, right, जैसे यहाँ lithium आ गया, okay, यहाँ sodium आ गया, यहाँ potassium आ गया, okay, इस तरीके से elements को arrange किया, इस तरीके कि जो एक जैसी property वाले element थे, एक जैसी हर्ततों वाले element थे, जिनके reactions एक जैसी थी, वो graph में same position पे आ रहे थे, बत्तार, lithium यहाँ आ रहा है, sodium यहाँ, potassium यहाँ, हमने पाया कि इन elements की property एक जैसी है, जो यहाँ आ रहे थे, अगर मैं बात करूं, halogens की, तो halogens जो इक graph का ascending order है, उपर उठ रहे, एक बार उपर उठ रहे, फिर नीचे आ रहे, उपर उठ रहे, फिर नीचे आ रहे, तो halogens यहाँ आ रहे थे, मतलार, जो highly electron negative elements थे, उनकी position ascending, halogens यहाँ थे, जो low reactivity थी, जिन elements की, like noble gases, वो in descending order, जिस यह graph नीचे आ रहे, नीचे आ रहे, नीचे आ रहे, तो नोड़ा बजो, 1869 तक, 1869 तक, जब यह predictable या हमारे सामने आई, यह arrangement हमारे सामने आई, इस arrangement ने सबसे जागा elements को arrange किया, अब तक, 1869 तक की बात कर रहा हूँ है, आज भी, अगर हम अपनी modern predictable के elements को arrange करें, इस तरीके के graph में, तो exactly यही property, हमें अपनी modern predictable में भी देखने को मिलती है, यही curve, हमारी modern predictable में भी देखने को मिलती है, तो लोथर मियर ने जो किया, वो बहुत बड़ा break through था, यह बात है, 1869 की, 1869 की, ऑके, बट, तो I hope आपको यह बात clear होगे, इस curve में, जैसे जो element यहां आ रहा है, उसकी property इसके जैसी होगी, यहाँ पे आपक के elements देखने को मिलेगे, अगर आप लोथर मियर की इस graph को देखोगे तो, but 1869 में कुछ ऐसा भी हुआ, जिसकी वज़े से लोथर मियर की यह बहुत बड़ी discovery, invention, दूंदली पड़ गे, कुछ ऐसा हुआ, जिसने लोगों का ध्यान, इससे हटागर अपनी ओर खीचाब, वो अगले वीडियो लेक्चर में बात करेंगे, मैंदलिंग का, मैंदलिंग की predictable कैसे थी, उन्होंने किस तरीके से events को अरेंज किया, 1869 में रोथर मियर भी आया, और 1869 में मैंदलिंग भी आया, मैंदलिंग की predictable को 2019 में, कितने 1500 साल हो गए शायद, यस 1500 साल हो गए, 2019 में, इसी 2009 को, International Year of Predictable के रूप में भी मनाया गया, UN के द्वारा, अगर आप सर्च करेंगे, UN Year of 2019, तो आप पाएंगे, UN के according, 2019 was the Year of Predictable, because ये वो साल था, जिस साल, मैंदलिंग की predictable, दिये 1500 साल हो गए थे, तो ये है, नेक्स्ट में हम मैंदलिंग की predictable, मैंदलिंग की predictable पढ़ेंगे, लोकर में ने जो किया, वो छोटी बात नहीं थी, बट कुछ इस से बड़ा भी हुआ, जिसकी बज़े से ये हमें छोटा लगते लगा, थैंक यू बएरी मुँद बच्छो,